हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Adnan Khan. Welcome to my channel Smart Movies Walk. आज हम रिव्यू करने वाले हैं इस साल की one of the most awaited movie जिसका सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, fast and furious 9। हालांकि इसको पहले ही रिलीज़ कर देना था। आप लोग जानते ही हैं कि डिले इसको क्यों किया गया है कि पेंडेमिक की सिचुएशन पूरे वर्ल्ड में आउट ऑफ कंट्रोल है और जिन कंट्रीज़ में पेंडेमिक की सिचुएशन इन कंट्रोल हो चुकी है उन उन कंट्रीज़ में इसको रिलीज़ कर दिया गया है। और रिलीज़ के बाद इसका बॉक्स ऑफिस बॉक्स ऑफिस का रिस्पांस जो है बहुत ही ज़बरदस्त निकल के आया है। अभी तक कोई भी ऐसी फिल्म रिलीज़ नहीं हुई जिसका इतना ज़बरदस्त बॉक्स ऑफिस रिस्पांस निकल के आया हो। लेकिन गाइज इंडिया में इसको ऑफिशियली रिलीज़ नहीं किया गया है। अगर आपको इंडिया में इसको देखना है तो आपको जुगाड़ करने पड़ेंगे, वीपीएन वगैरह डाउनलोड करना पड़ेगा, तभी आप ये फिल्म देख पाएंगे। तो गाइज आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं रिव्यू और आपको बताते हैं कि फास्ट एंड फ्यूरियस वाकई में पिछली मूवीज़ की तरह फास्ट है या नहीं। तो गाइज पिछली मूवी के मुकाबले में इस मूवी में थोड़ी कास्टिंग को चेंज कर दिया गया है। जैसे कि आप लोग शायद जानते ही होंगे कि थोड़ा विन डीजल और ड्वेन जॉनसन में थोड़ा आपस में कुछ मसला हो गया था, तो उसकी वजह से इस fast and furious 9 में ड्वेन जॉनसन आपको दिखाई नहीं देंगे। कहानी में इसकी रिवील नहीं करना चाहूँगा क्योंकि ऑफिशियली इस फिल्म को इंडिया में रिलीज़ नहीं किया गया है, तो इसकी कहानी रिवील मुझे बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। लेकिन गाइज मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पे क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स की इस फिल्म के बारे में राय जो है बिल्कुल काफ़ी क्रिटिक्स ने इसको डम कहा है और कहा है कि भाई फास्ट एंड फ्यूरियस की सीरीज़ जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है और उतनी ही ज़्यादा ये डम होती जा रही है। लेकिन गाइज फास्ट एंड फ्यूरियस के इतने ज़्यादा फैंस हैं कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि क्रिटिक्स इसके बारे में क्या कहते हैं, उनको बस मूवी देखने से मतलब है और बाकी किसी की वो लोग नहीं सुनते। तो गाइज़ ये इस मूवी के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये मूवी एक one one of the most action और फंटेस्टिक मूवी है फास्ट एंड फ्यूरियस की सीरीज़ में। अगर आप एक्शन के मुकाबले में और फास्ट एंड फ्यूरियस के फ़ैन हैं तो आपके लिए ये मूवी मस्ट वॉच है। लेकिन गाइज़ अगर आप मूवी बहुत ही दिमाग लगाकर, माइंड लगाकर मूवी देखते हैं और मूवीज़ की बारीकियों को नोट करते हैं तो गाइज़ वाकई में ये मूवी आपके लिए बिल्कुल नहीं है। अगर आप इसमें देखेंगे तो इसमें सिर्फ एक्शन ही एक्शन, एक्शन ही एक्शन भरा गया है और काफ़ी एक्शन इसमें ऐसा है जो बिल्कुल ही लॉजिक के ऊपर निकल जाता है, आपके सिर के ऊपर से निकल जाएगा कि ये हुआ तो कैसे हुआ। तो गाइज बात कर लेते हैं इस मूवी के सबसे इंपॉर्टेंट और मेन पॉइंट की, तो वो है एक्शन। डायरेक्टर ने इस मूवी को इतना फास्ट और एक्शन से भरपूर रखा है कि गाइज समझ लो कि मज़ा ही आ जाएगा यार, इतना ज़बरदस्त का एक्शन है कि आपको पूरी मूवी में एक्शन देख के मज़ा ही आ जाना है।
बात करें स्टोरी की तो गाइज इस मूवी के बारे में इसकी पिछली जो मूवी आई थी वो स्टोरी वाइज थोड़ी अच्छी थी। लास्ट एट एट और सेवन और सिक्स जो आई थी वो अगर मैं कहूँ बात करूँ स्टोरी की तो उनमें अच्छी स्टोरी थी, लेकिन इस मूवी में मैं स्टोरी के बारे में बात नहीं करना चाहता, लेकिन इसके फ़ैन ही इतने हैं कि स्टोरी की इसको ज़रूरत ही नहीं है। तो गाइस बात कर लेते हैं सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पर पिछली मूवी की तरह सभी कैरेक्टर का परफॉर्मेंस दमदार है। जो नया कैरेक्टर इस मूवी में ऐड किया गया है जॉन सीना, उनके कैरेक्टर में मुझे इतना दम नहीं दिखाई दिया। और जिनके रिप्लेस में इनको लाया गया है आपके रॉक जो हमारे हैं ड्वेन जॉनसन और शॉ, उनके कैरेक्टर के मुकाबले में इस कैरेक्टर में मुझे बिल्कुल भी दम नज़र नहीं आया। फाइनली गाइस बात करते हैं क्रिटिक्स की रेटिंग की कि हमारे क्रिटिक्स की क्या राय है इस fast and furious 9 के बारे में। तो गाइस क्रिटिक्स की राय वैसे तो इम्पॉर्टेंट नहीं रखती है फैंस के लिए, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि क्रिटिक्स का कहना है कि ये दिन ब दिन दिन ब दिन जितनी सीरीज़ आगे बढ़ती जा रही है उतनी ही डम होती जा रही है। कहानी के मतलब में इस मूवी में कुछ नहीं है। उनका कहना है ये एक बिल्कुल टाइम वेस्ट मूवी है। कैसी लगी? तो गाइज़ मुझे इसका एक्शन देख के मज़ा आ गया और ऐसी एक्शन पैक्ड मूवी कभी-कभी देखने को मिलती हैं। और गाइज़ मैं तो इसको हॉल पे देखना चाहता था, लेकिन अफसोस पैंडेमिक की सिचुएशन की वजह से नहीं देख सका। गाइज़ अगर आप एक्शन पैक्ड मूवीज़ देखना पसंद करते हैं और आप फास्ट एंड फ्यूरियस मूवीज़ के फ़ैन हैं तो ये आपके लिए एक मस्ट वॉच मूवी है, इसको आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। और अगर आप थोड़ा माइंड लगा के मूवी देखते हैं तो गाइज़ ये आपके लिए आपके सर के ऊपर से बाउंस हो जाएगी। तो गाइज़ अगर आप माइंड लगा के देखते हैं तो आपको इस मूवी से दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक्शन पैक्ड मूवी है, सिर्फ इसको एक्शन और मास ऑडियंस को ध्यान में रख के बनाया गया है। तो गाइज़ बात करें मेरे फाइनल रेटिंग की, तो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा ten out of five star, जो कि थोड़ा जो कि इसके फाइव स्टार में काटना चाहूँगा इसकी कहानी जो बिल्कुल भी नहीं है और थोड़ा सा इसमें जो नए कैरेक्टर ऐड किए गए हैं उनकी बिल्कुल डम परफॉर्मेंस की वजह से। तो गाइज़ अगर मेरा रिव्यू आपको ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं और साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। उससे ये होगा कि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।